नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। Sanskriti IAS के PLACES IN NEWS प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम अपने इस सीरीज़ में चर्चा में रहने वाले जो स्थान होते हैं उनके बारे में, उससे जुड़े हुए जो भी पहलू होते हैं उन पर मानचित्र के माध्यम से प्रकाश डालते हैं। आज इसी श्रृंखला के क्रम में हम जिस स्थान के बारे में बात करने वाले हैं वो है संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी United States of America, जिसको हम USA बोलते हैं या सामान्य बोलचाल की भाषा में हम अमेरिका बोलते हैं। तो आज हम इसी के बारे में, इससे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण पहलू हैं जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकते हैं, उन पर संक्षिप्त रूप से प्रकाश डालेंगे। और चर्चा के पीछे कारण भी है, जैसा कि हमने बताया कि वैश्विक स्तर पे अगर कोई भी गतिविधि होती है, कोई भी घटना होती है, तो उसमें कहीं ना कहीं से USA का नाम ज़रूर आता है। और हो भी क्यों ना, क्योंकि वैश्विक स्तर पे अमेरिका जो है वो एक सुपर पावर है, या ये भी कहें तो अर्थव्यवस्था के दृष्टिकोण से ये विश्व की एक महत्वपूर्ण अर्थव्यवस्था है। इसका जो सैन्य है, जो कह सकते हैं जो डिफेंस है, वो विश्व में पहले नंबर पे है, जिसके कारण से भी क्या है कि वैश्विक जो राजनीति है, जो जियोपॉलिटिक्स है, उसमें अमेरिका का एक महत्वपूर्ण योगदान है। इसी कारण से आज इससे जुड़े हुए जो पक्ष हैं उन पर हम प्रकाश डालेंगे। जैसा कि हमने बताया कि आजकल जो भी घटनाएं घटित हो रही हैं, जैसा अभी हाल की घटना की बात करें जिसमें क्या है कि इजराइल और ईरान के बीच में जो गतिरोध उत्पन्न हुआ है, जिसके संदर्भ में ये कहा जा रहा है कि इसमें अमेरिका को हस्तक्षेप करना चाहिए, जिसके कारण से फिर से एक बार अगर हम बात करें तो इस घटनाक्रम में जो यूएस है या क्या है जिसको हम United States of America बोलते हैं, वो चर्चाओं में बना हुआ है। तो आज इसी क्रम में हम इससे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण पहलू हैं उन पर हम प्रकाश डालेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जो संयुक्त राज्य अमेरिका है, आखिर इसकी अवस्थिति क्या है, इसका लोकेशन कहाँ है। तो देखिए ये हमें कहाँ देखने को मिलेगा, तो ये हमें देखने को मिलेगा जो उत्तरी अमेरिका है, जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है, यानी कि जो नॉर्थ अमेरिका कंटिनेंट है, उसी का एक देश है USA. और ये क्या है कि ये इसकी अवस्थिति है। अगर इसके अवस्थिति की बात करें तो USA के अगर उत्तर में जाएंगे तो हमें कनाडा देश देखने को मिलेगा, और अगर इसके दक्षिण में जाएंगे तो अगर स्थलीय खंड की बात करें तो इसके दक्षिण में मैक्सिको देश देखने को मिलेगा, और अगर जलीय क्षेत्र की बात करें तो यहाँ पर गल्फ ऑफ मैक्सिको हमें देखने को मिलता है। इसी के साथ अगर हम बात करें तो जो ये USA है इसके पश्चिम में जाएंगे तो हमें जो प्रशांत महासागर है वो देखने को मिलता है, और इसके पूर्वी क्षेत्र में आए तो इधर क्या है कि जो अटलांटिक महासागर है वो हमें देखने को मिलता है। और अगर हम जो ये नॉर्थ अमेरिका है, अगर इसके हम अक्षांशीय विस्तार की बात करें अगर इसके अक्षांशीय विस्तार की बात करें कि इसका विस्तार कितना है, तो ये लगभग क्या है कि 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर लगभग 49 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच में क्या है कि इसका विस्तार है। और यही कारण है कि ये कहा जाता है कि जो 49 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा है ये क्या करती है कि कनाडा और USA, यानी कि जो कनाडा देश है और जो संयुक्त राज्य अमेरिका है, इन दोनों के बीच में क्या है कि ये अक्षांश रेखा राजनैतिक सीमा रेखा निर्धारण करने का भी कार्य करती है। और अगर USA के हम देशांतरी विस्तार की बात करें कि आखिर जो USA है, संयुक्त राज्य अमेरिका है, इसका देशांतरी विस्तार क्या है, तो इसका अगर हम देशांतरी विस्तार की बात करें कि इसका देशांतरी विस्तार कितना है, तो इसका जो देशांतरी विस्तार है वो लगभग छाछठ यानी 66 छाछठ डिग्री वेस्ट से लेकर के आए कि लगभग 125 डिग्री वेस्ट के बीच में है। और इसी में अगर हम बात करें तो जो 100 डिग्री यानी 100 डिग्री जो देशांतर रेखा है वो USA के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। तो दो जो यहाँ मुख्य रेखाएं हैं, जो पहली क्या है कि 49 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा जो कि क्या है कि कनाडा और USA के बीच में क्या है कि एक राजनैतिक सीमा रेखा निर्धारण का कार्य करती है, वो आपके लिए महत्वपूर्ण है। दूसरी अगर बात करें तो जो 100 डिग्री देशांतर रेखा है ये भी क्या है, ये मूल रूप से क्या है कि पश्चिमी देशांतर रेखा है, ये क्या है कि USA के लगभग बीचों बीच होकर गुजरती है, तो ये भी क्या है कि आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो ये दोनों रेखाएं हैं। इसी के साथ अगर हम बात करें, चूँकि अगर हम नॉर्थ अमेरिका की बात कर रहे हैं, क्योंकि जो USA है ये कहाँ का देश है, तो ये नॉर्थ अमेरिका जो कंटिनेंट है उसी का ये एक देश है। और इसमें क्या है कि जो बड़े देश हैं उनकी अगर हम बात करें तो इसमें क्या है कि कनाडा है, कनाडा के साथ USA है और मैक्सिको, ये इसके तीन बड़े देश हैं। लेकिन इसी के साथ बहुत सारे छोटे-छोटे देश और आइलैंड इसमें शामिल हैं। इसमें अगर हम बात करें एक दो इन्फॉर्मेशन की, जैसे आपके सामने एक मैप दिया होगा जिसमें लिखा गया है मिडिल अमेरिका, यानी मिडिल अमेरिका किसको बोलते हैं, तो यहाँ से क्या है कि अगर मैक्सिको, जो मैक्सिको देश है इसको शामिल करते हुए जो इसके साउथ में आएंगे तो Belize, Guatemala, Honduras, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica और जो पनामा है, यानी कि जो साउथ अमेरिका है उससे ठीक पहले जो भी देश है अगर इनको एक साथ शामिल कर लिया जाए तो इन्हीं को हम मिडिल अमेरिका कंट्रीज बोलते हैं। और इसमें क्या है कि अगर हम जो मैक्सिको है इसको अगर हम छोड़ देते हैं और ये जो सात देश हैं, ये जो सेवन कंट्रीज हैं, इनको अगर हम ले लेते हैं तो इनको हम सेंट्रल अमेरिकी कंट्रीज बोलते हैं। और इसमें एक और बात है कि यदि हम इस पूरे मिडिल अमेरिका को और नीचे के साउथ अमेरिका के साथ जोड़ लेते हैं, यानी कि मिडिल अमेरिका के जो भी कंट्रीज़ हैं और जो साउथ अमेरिका के जो देश हैं, अगर इनको हम जोड़ लेते हैं तो इनको हम लैटिन अमेरिकी देश या फिर लैटिन अमेरिका के नाम से भी जानते हैं। तो ये क्या है कि बेसिक तौर पे क्या है कि यहाँ से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन थे वो हमने देख लिया कि आखिर जो USA है इसकी राजनैतिक अवस्थिति क्या है, इसके अगल बगल स्थलीय क्षेत्र या अगर बात करें तो कौन से महत्वपूर्ण जलीय क्षेत्र हैं। यहाँ एक और बात ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पर जो ये USA है, ये क्या है कि ये इसका मेन लैंड है, कह सकते हैं कि ये इसका मुख्य भूमि क्षेत्र है, कह सकते हैं कि ये मुख्य भूमि क्षेत्र है। इसी के साथ क्या है कि यहाँ पर आप देखेंगे तो कनाडा के उत्तर पश्चिम में भी क्या है कि एक क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा जो क्या है कि आर्कटिक सर्किल जो है उसके, यानी कि आर्कटिक जो वृत्त है उसके दक्षिण में है, इसको हम बोलते हैं अलास्का। देखने से तो ये लग रहा है कि ये कनाडा का पार्ट है, लेकिन क्या है कि ये USA जो राष्ट्र है उसी का एक राज्य है, यानी कि अलास्का क्या है कि USA का ही एक भाग है। और इसी के साथ कुछ जो द्वीप हैं, जैसे अगर हम बड़े द्वीप समूह की बात करें तो इधर क्या है कि हवाई द्वीप समूह देखने को मिलेगा जिसमें बहुत सारे छोटे बड़े द्वीप शामिल हैं। तो इस तरह से क्या है कि हम देख सकते हैं कि USA में क्या है कि अलास्का, यहाँ जो ये राज्य देखने को मिल रहा है ये इसी का पार्ट है, और बहुत सारे जो छोटे हवाईयन द्वीप समूह वाले जो क्षेत्र हैं वो भी इसमें शामिल है। तो ये हमने देख लिया कि आखिर जो संयुक्त राज्य अमेरिका है इसकी राजनीतिक अवस्थिति क्या है, इसके क्षेत्र कहाँ तक फैले हुए हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि जो ये संयुक्त राज्य अमेरिका है, अगर इसके थोड़ा सा क्षेत्र को हम स्टेट के तौर पे देखें, जैसा कि पहले ही हमने बताया कि इसमें क्या है कि जो मेन लैंड है यानी जो इसकी मुख्य भूमि है, इसमें अगर हम बात करेंगे तो USA में इसके लगभग 48 यानी लगभग नहीं इसके 48 राज्य इसमें शामिल हैं जो आपके सामने दिए गए हैं। अगर हम इसी में बात करें तो ये क्या है कि इसके पश्चिमी राज्य हैं और ये क्या है कि इसके उत्तरी राज्य हैं, ये इसके दक्षिणी राज्य हैं और ये इसके पूर्वी राज्य हैं और ये इसके मध्य राज्य हैं। तो ये आप देख सकते हैं बहुत सारे जो लगभग 48 जो स्टेट हैं ये मुख्य भूमि वाले हैं। और इधर क्या है कि जैसे हमने बताया कि कनाडा से सटा हुआ या कह सकते हैं कि ये जो है अलास्का राज्य है। और इसी के साथ क्या है कि जो हवाईयन द्वीप समूह है, यानी हवाई जो द्वीप समूह के क्षेत्र है वो भी इसके राज्यों में शामिल है। तो ये क्या है कि इसका एक पॉलिटिकल कह सकते हैं कि लार्ज मैप है जिसमें हमने इसके राज्य और इससे जुड़े हुए जो आइलैंड हैं उनकी हमने बात की। अब हम बात कर ले कि जो संयुक्त राज्य अमेरिका है यानी जो USA है, अगर इसके हम Physical Map की बात करें कि इसका जो भौतिक मानचित्र है वो क्या है, तो अगर हम मेन लैंड की बात करें यानी कि जो USA है इसका जो मुख्य भूमि क्षेत्र है, इसको हम इसके फिजिकल अगर हम बात करें कि इसकी विशेषताएं क्या है, तो इसको तीन रूपों में हम बांट सकते हैं। जो पहला क्षेत्र होगा ये इसका जो पूर्वी भाग है यानी कि जो इसका ईस्टर्न पार्ट है, जो मूल रूप से क्या है कि जो इसका पूर्वी भाग है ये क्या है कि उच्च पर्वतीय क्षेत्र है। ये क्या है कि ये उच्च पर्वतीय क्षेत्र है जिसमें क्या है कि काफ़ी ऊंचे पर्वत देखने को मिलते हैं। और अगर इसके पश्चिम भाग में आए तो इसको क्या है कि हम पश्चिमी कार्डिलेरा बोलते हैं या वेस्टर्न कार्डिलेरा बोलते हैं। कार्डिलेरा क्या होता है कि अलग अलग कालक्रम में यानी अलग अलग टाइम में क्या है कि अलग अलग प्रक्रियाओं से निर्मित जो पर्वतों का समूह होता है उसी को हम कार्डिलेरा बोलते हैं। तो इसका जो पश्चिमी भाग है यहाँ पर क्या है कि अलग अलग समय में अलग अलग प्रक्रियाओं से बहुत सारे पर्वत की उत्पत्ति हुई है और वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और इसी के साथ क्या है कि ये जो मध्य वाला इसका भाग है ये क्या है कि ये एक तरह से लो लैंड है, ये क्या है कि निम्न भूमि वाला क्षेत्र है जिसमें क्या है कि बहुत सारे बेसिन, प्लेन या मैदान हमें देखने को मिलते हैं। और इसके साथ दो इसके जो क्षेत्र है, एक क्या है कि जो अलास्का राज्य है यहाँ पर क्या है कि दो बड़े पर्वत देखने को मिलते हैं, या कह सकते हैं कि यहाँ भी ये पर्वतीय क्षेत्र है। और दूसरा क्या है कि जो हवाई द्वीप समूह है, ये इसको आप लार्ज मैप पे देख सकते हैं कि ये हवाई द्वीप समूह है। यहाँ पर क्या है कि इसके कई छोटे छोटे द्वीप हैं, जैसे यहाँ पर क्या है कि ये सबसे बड़ा द्वीप हवाई है, उसके बाद मई है, मोलोकाई है, ओहू है और क्याई है। इसमें भी जैसे अगर हम बात करें कि जो होनोलुलु है जो पर्यटन के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान है, ये इसके क्या है कि हवाई द्वीप समूह का ही जो ओहू द्वीप है उसी पर ये अवस्थित है। तो इस तरह से क्या है कि हम देख सकते हैं। और ये जितने भी द्वीप समूह हैं ये क्या है कि वोल्केनिक प्रक्रिया के अंतर्गत ही इनकी उत्पत्ति हुई है। तो ये क्या है कि मेजर तौर पे अगर हम देखें तो ये क्या है कि ये यहाँ का जो फिजिकल कह सकते हैं क्लासिफिकेशन वो USA का है। इसी में जैसे अगर हम बात करेंगे कि बहुत सारे छोटे बड़े पर्वत हमें देखने को मिलते हैं, जैसे अगर हम बात करें जो इसके मुख्य रूप से जो बड़े पर्वतीय क्षेत्र हैं, जैसे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर क्या है कि ऊपर अलास्का से लेकर नीचे क्या है कि मैक्सिको तक क्या है कि यहाँ पर एक राकी पर्वत श्रेणी देखने को मिलती है। यहाँ पर आप देखेंगे, जैसे आप देख रहे हैं तो ये क्या है कि राकी माउंटेन है। इसके बहुत सारे उच्च कह सकते हैं कि क्षेत्र हैं, इसमें इसकी बहुत सारी विशेषताएं हैं। इसी के अगर पश्चिम में आएंगे तो आपको क्या है कि कोस्ट रेंज देखने को मिलेगा। कौन सा देखने को मिलेगा? तो यहाँ पर क्या है कि आपको कोस्ट रेंज देखने को मिलेगा। इससे पहले क्या है कि एक दो चीज़ अगर हम देखें, जैसे अगर बात करें कि ये अलास्का है, सबसे पहले क्या है कि इसके उत्तरी क्षेत्र से हम बढ़ते हैं, जैसे इसका सबसे उत्तरी पार्ट क्या है वो अलास्का है। तो यहाँ पर क्या है कि दो पर्वत आपको देखने को मिलेंगे। पहला क्या है कि आपको ब्रुक्स रेंज देखने को मिलेगा। अगर ब्रुक्स रेंज की बात करें तो ये क्या है कि जो नॉर्थ अमेरिका का जो राकी पर्वत है इसी का ये क्या है कि विस्तार है, यानी कि जो ब्रुक्स रेंज है ये राकी पर्वत का जो अलास्का राज्य है, अलास्का राज्य में जो विस्तार है तो उसी को हम ब्रुक्स रेंज बोलते हैं। और यहीं पर क्या है कि आपको अलास्का पर्वत भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर क्या है कि ये दो महत्वपूर्ण पर्वत हैं जो कहाँ देखने को मिलेंगे, तो ये आपको USA का जो अलास्का प्रांत है, ये क्या है, ये अलास्का राज्य है, अलास्का प्रांत है जहाँ पर आपको ब्रुक्स रेंज और अलास्का रेंज देखने को मिलेगा। और इसमें भी क्या है कि मूल रूप से जैसे अलास्का की बात करें तो जो अलास्का पर्वत है ये क्या है कि ये एक फोल्डेड माउंटेन है, ये क्या है, एक बलित पर्वत है, यानी इसकी जो उत्पत्ति हुई है वो संपीड़न बल के कारण इसमें उत्पन्न होने वाले फोल्ड के कारण हुई है। और दूसरी अगर बात करें कि इससे जुड़ा हुआ जो महत्वपूर्ण बात है कि जो अलास्का पर्वत है इसकी जो उत्पत्ति हुई है वो क्या है कि जो कंटिनेंटल प्लेट होती है, यानी जो महाद्वीपी, महाद्वीपी और महासागरी जो प्लेट हैं उनके टक्कर या कोलिजन के द्वारा इस अलास्का पर्वत की उत्पत्ति हुई है। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। और यहाँ पर अगर हम बात करें कि जो ब्रुक्स रेंज है, ये पहले ही हमने बताया कि इधर क्या है कि ब्यूफोर्ट सी है, ब्यूफोर्ट सागर है, उसी के समीप जो राकी पर्वत का अलास्का राज्य में जो विस्तार है उसी को हम क्या बोलते हैं, तो उसको हम ब्रुक्स रेंज बोलते हैं। ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है। इसके साथ अगर हम कुछ अन्य तथ्यों की बात करें तो यहाँ पर जैसे हमने देखा कि यहाँ पर क्या है कि हमें कोस्ट रेंज देखने को मिलेगा। अगर USA के मेन लैंड पे आए तो इसका जो प्रशांत महासागर से जुड़ा हुआ जो क्षेत्र है, या कह सकते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका का जो पश्चिमी क्षेत्र है, यहाँ पर जो वेस्टर्न कार्डिलेरा है उसका जो पश्चिमी भाग है वो क्या है कि यहीं पर हमें कोस्ट रेंज देखने को मिलेगा। इसके साथ अगर बात करें तो यहाँ बहुत सारे लोकेशन हमें देखने को मिलेंगे, जैसे यहाँ पर क्या है कि सैन जैक्विन वैली हमें देखने को मिलेगी, डेथ वैली देखने को मिलेगी। ये क्या है कि जो संयुक्त राज्य अमेरिका है उसका सबसे निम्नतम बिंदु है। और इसी के साथ क्या है कि जो अलास्का है, अलास्का में जो देनाली पीक है, अगर बात करें तो यहाँ पर जो देनाली चोटी है वो क्या है कि USA का सबसे उच्चतम या सबसे ऊंचा स्थान है, या कह सकते हैं कि सर्वोच्च चोटी है। ठीक है, दूसरी अगर हम बात करें तो यहीं पर क्या है कि जो कोस्ट रेंज है, कोस्ट रेंज के अगर हम थोड़ा सा पूरब की तरफ बढ़ें, और इसमें भी एक पूछता है कि जैसे कोस्ट रेंज है इसकी जो सर्वोच्च चोटी है उसका नाम क्या है, तो बात करेंगे तो जो कोस्ट रेंज है इसकी जो सर्वोच्च चोटी है उसको हम बोलते हैं माउंट लोगन। और इसके अगर हम पूरब की तरफ बढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पर क्या है कि सैक्रामेंटो वैली हमें देखने को मिलेगी, और यहीं पर कोस्ट रेंज के पूर्वी क्षेत्र में हमें दो पर्वत देखने को मिलेंगे। जो पहला हमें देखने को मिलेगा वो हमें कास्केड रेंज देखने को मिलेगा, और कास्केड जो रेंज है इसकी जो सर्वोच्च चोटी है, यानी कि जो कास्केड रेंज है इसकी सर्वोच्च चोटी को हम क्या बोलते हैं, तो कास्केड रेंज की सर्वोच्च चोटी को माउंट रेनियर बोलते हैं। इसकी जो सर्वोच्च चोटी है, जो पीक्स है, उसको माउंट रेनियर हम बोलते हैं। ये अक्सर पूछता है, जैसे अलग अलग जो यहाँ पर्वत हैं उनके जो सर्वोच्च चोटी है उनके बारे में पूछता है। और इसमें अगर जैसे विस्तार की बात करें तो यहाँ पर क्या है कि जैसे हमने बोला कि जो राकी पर्वत का विस्तार है वो क्या है कि इधर अलास्का से लेकर नीचे मैक्सिको से आगे तक है। वैसे ही क्या है कि अगर हम कोस्ट रेंज की बात करें कि आखिर जो यहाँ पर इसका पश्चिमी कार्डिलेरा है उसका जो कोस्ट रेंज है इसका विस्तार कहाँ तक है, तो ये जो विस्तार है, जो कोस्ट रेंज है, ये क्या है कि जो अलास्का प्रांत है, जो अलास्का राज्य है, इससे लेकर यहाँ नीचे जो कैलिफोर्निया राज्य है, कैलिफोर्निया जो राज्य है, यहाँ तक कोस्ट रेंज का विस्तार है। तो ये महत्वपूर्ण है। इसी के साथ अगर यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण अन्य पर्वतों की बात करें तो देखिए यहाँ पर इसके जैसे हमने बोला कि जो पूर्वी क्षेत्र है ये क्या है कि उच्च पर्वतीय क्षेत्र है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सबसे बड़ा जो पर्वतीय क्षेत्र है वो है अपलेशियन पर्वतीय क्षेत्र। ये क्या है कि ये USA का एक महत्वपूर्ण पर्वतीय क्षेत्र है। यहाँ पर दो चीज़ें और आपको देखने को मिलेगा। ये जो अपलेशियन पर्वतीय क्षेत्र है, ये मूल रूप से ये जो पर्वत है ये क्या है कि ये प्राचीनतम प्राचीनतम मोड़दार पर्वत का भी उदाहरण है। और यही नहीं, ये क्या है कि अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है, क्योंकि कभी-कभी पूछता है कि ये किस प्रकार का पर्वत है जो USA के पूर्वी भाग में जो अपलेशियन पर्वत है ये किस प्रकार का पर्वत है, तो ये क्या है कि ये प्राचीनतम मोड़दार अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है। और यहाँ पर अगर हम बात करें, इस पर्वतीय क्षेत्र में जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ब्लू रिज, ये पर्वत देखने को मिलेगा और इसी की जो चोटी है माउंट मिसेल, यहीं पर क्या है कि आपको माउंट मिसेल देखने को मिलेगा। तो ये क्या है कि इसकी ये सर्वोच्च चोटी है, ये क्या है कि ये इसका सबसे उच्चतम स्थान है। तो ये भी आपसे पूछ सकता है कि जो अपलेशियन पर्वत है इसकी सर्वोच्च चोटी कौन सी है, तो ये क्या देखने को मिलेगी, तो जो इसका अपलेशियन पर्वतीय क्षेत्र का जो ब्लू रिज है उसकी जो सर्वोच्च चोटी है माउंट मिसल, वही क्या है कि ये इसका सर्वोच्च स्थान है, यानी कि सबसे हाईएस्ट इसका प्लेस है। दूसरी अगर बात करें तो ये जो अपलेशियन पर्वत है इसका जो पूर्वी भाग है, ये इसका जो ईस्टर्न पार्ट है, इसको क्या है कि इसको फॉल लाइन बोला जाता है, इसको फॉल लाइन बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? तो यहाँ पर जो विभिन्न नदियाँ आती हैं, यहाँ पर जो रिवर्स निकलती हैं वो क्या है कि जलप्रपात का निर्माण करती हैं और इस कारण से क्या है कि इस क्षेत्र में इस जलप्रपात के द्वारा बड़े स्तर पे इलेक्ट्रिसिटी का उत्पादन होता है, जिसके कारण इस क्षेत्र में कहें तो बड़े स्तर पे क्या है कि इंडस्ट्री डेवलपमेंट देखने को मिलता है। इसी के साथ क्या है कि ये जो अपलेशियन पर्वतीय क्षेत्र है, इसी पर्वतीय क्षेत्र में हमें क्या है कि दो महत्वपूर्ण तथ्य देखने को मिलेंगे, जिसमें क्या है कि इसके इसी पर्वतीय क्षेत्र में दो पठार देखने को मिलते हैं। वे दो कौन से पठार हैं? तो पहला क्या है कि अलगनी है, अलगनी पठार हमें देखने को मिलता है, और जो दूसरा पठार है उसको हम बोलते हैं कम्बरलैंड, कम्बरलैंड पठार। कम्बरलैंड की अगर एग्जैक्ट अवस्थिति की बात करें तो ये जो ओजार्क पठार है इसके लगभग कह सकते हैं कि पूर्वी और दक्षिणी भाग में यहीं पर क्या है कि आपको कम्बरलैंड पठार देखने को मिलता है। तो ये हमने देख लिया कि जो अपलेशियन क्षेत्र है, और ये जो पूरा अपलेशियन क्षेत्र है ये खनिज संसाधन के दृष्टिकोण से भी क्या है कि USA का महत्वपूर्ण क्षेत्र है। अगर हम खनिज संसाधन की बात करें तो उस दृष्टिकोण से क्या है कि ये USA का काफ़ी महत्वपूर्ण क्षेत्र है। और यहाँ पर मूल रूप से अगर हम बात करें तो कोयला और लौह अयस्क प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, जिसके कारण क्या है कि इस अपलेशियन क्षेत्र का USA के लिए काफ़ी महत्व है। अब इसी के साथ अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे पठार हमें देखने को मिलते हैं। उनमें से कुछ पठार की हम बात करेंगे। उससे पहले क्या है कि एक दो और लोकेशन है, जैसे हमने बताया कि यहाँ पर क्या है कि मोजेव मरुस्थल भी आप देख सकते हैं, इसकी अवस्थिति है। और दूसरा क्या है कि यहाँ पर सोनोरन डेजर्ट भी है। तो ये दोनों जो लोकेशन है ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसके साथ क्या है कि यहाँ पर ब्लैक हिल्स है और यहीं पर क्या है कि साल्ट लेक आपको देखने को मिलेगा। तो ये यहाँ के कुछ महत्वपूर्ण लोकेशन है। अब हम बात कर लेते हैं कि जो USA है यहाँ पर कौन से महत्वपूर्ण प्लेटू हैं, पठार हैं। तो उनमें जो सबसे महत्वपूर्ण है वो क्या है कि वो है यूकान पठार। ये कहाँ आपको देखने को मिलेगा? तो ये आपको देखने को मिलेगा जब USA में, USA का जो अलास्का प्रांत है वहाँ पर जाएंगे तो वहीं पर क्या है कि जो अलास्का पर्वत है और जो मैकेंजी है, यानी यहाँ पर क्या है कि जो अलास्का, जो अलास्का पर्वत है और जो मैकेंजी पर्वत है, इन दोनों के मध्य में ही क्या है कि हमें यूकान पठार देखने को मिलता है। और यहीं पर क्या है कि यूकान जो नदी है, ये जो पठार है, यहीं पर क्या है कि यूकान जो नदी है USA की, उसका ये अपवाह क्षेत्र है। तो ये भी हमारे लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। इसी के साथ अगर हम बात करें तो यहाँ कई सारे हमें पठार देखने को मिलेंगे। जैसे अगर हम बात करें तो ये जो कोस्ट रेंज है, यहाँ पर ये जो कोस्ट रेंज है और इधर जो राकी पर्वत है, यहीं पर क्या है कि हमें दो तीन पठार हैं जो कि क्या है कि उत्तर से दक्षिण की तरफ फैले हुए हैं। जैसे अगर पहले पठार की बात करें तो यहाँ पर क्या है कि हमें ब्रिटिश कोलंबिया पठार देखने को मिलेगा। और इसके और अगर हम दक्षिण में आएंगे तो हमें क्या है कि यहाँ पर कोलंबिया स्नेक पठार देखने को मिलेगा। अगर इसके और दक्षिण में आएंगे तो यहाँ पर क्या है कि कोलंबिया स्नेक पठार हमें देखने को मिलेगा। और, और उसके अगर हम दक्षिण में आएंगे तो यहीं पर क्या है कि हमें ग्रेट बेसिन देखने को मिलेगा। ग्रेट जो बेसिन है वो हमें देखने को मिलेगा। और उसके और दक्षिण में आएंगे तो हमें क्या है कि यहाँ पर हमें जो कोलोरेडो पठार है उसकी अवस्थिति देखने को मिलेगा। और इसके अगर हम पूरब में बढ़ेंगे, कोलोरेडो पठार के अगर हम ईस्टर्न पार्ट में बढ़ेंगे तो यहीं पर क्या है कि हमें एडवर्ड, एडवर्ड पठार देखने को मिलेगा। और एडवर्ड पठार के पूरब की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पर हमें ओजार्क पठार देखने को मिलेगा। और ओजार्क पठार के अगर पूरब में हम बढ़ेंगे तो यहाँ पर क्या है कि हमको कम्बरलैंड, कम्बरलैंड प्लेटू या पठार देखने को मिलेगा, जो कि क्या है कि अपलेशियन पर्वतीय क्षेत्र के जो दो प्रमुख पठार हैं, अलेगनी और कम्बरलैंड, तो ये उसका भाग है। तो इस तरह से क्या है कि ये इसके कुछ महत्वपूर्ण यहाँ पर पठार थे जिसको हमने देखा। अब हम बात कर लेते हैं इसके अगले बिंदु की। और देखिए यहाँ पर क्या है कि कुछ महत्वपूर्ण जैसे लैंड फॉर्म है, जैसे पूछता है कि पेंटेज जो डेजर्ट है उसकी अवस्थिति कहाँ है, और जो दो मरुस्थल है, पहले हमने बताया कि जो सोनोरन है और दूसरा क्या है कि जो मोजे मरुस्थल है, ये महत्वपूर्ण है। और इसके साथ क्या है कि यहाँ पर जो महत्वपूर्ण जो पर्वत थे उनकी अवस्थिति हमने पहले ही बता दिया कि यहाँ पर क्या है कि जो वेस्टर्न कॉर्डिलेरा है उसके क्या है कि रॉकी पर्वत, इधर आएंगे तो कोस्ट रेंज, फिर क्या है कि यहाँ पर आपको सियरा नेवादा और इधर कास्केड पर्वतीय क्षेत्र देखने को मिलेंगे। अब देखिए इसके साथ अगर हम बात करें कि यहाँ का जो उच्चावच है इससे जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण जो तथ्य हैं उनमें अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या है कि महत्वपूर्ण जो ग्रेट लेक्स हैं उनको भी हम देख सकते हैं कि आखिर कौन से जो USA है, जैसे इस मैप में आएंगे तो यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे हमें लेक्स देखने को मिलेंगे और USA में भी बहुत सारे लेक्स हैं, लेकिन उनमें क्या है जैसे साल्ट लेक है, क्रेटर लेक है, इनमें क्या है कि जो सबसे महत्वपूर्ण आपके लिए हो सकता है वो क्या होगा, तो वो होगा यहाँ पर जो ग्रेट लेक्स हैं, जो महान झीलें हैं, ये आपके लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। इनकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या है कि जो झीलें हैं इनका जो लार्ज मैप है, ये क्या है कि ये जो झीलें हैं इनको हम बोलते हैं कि नॉर्थ अमेरिका की ये महान झीलें हैं, जिसमें क्या है कि इधर क्या है कि लेक सुपीरियर झील है, दूसरी क्या है कि यहाँ पर आपको लेक मिशिगन देखने को मिलेगी, तीसरी जो झील है वो लेक ह्यूरान है, चौथी क्या है लेक इरी है, पांचवी क्या है तो वो लेक ओंटारियो है। इनमें महत्वपूर्ण बात क्या है तो जो लेक मिशिगन है ये क्या है कि इनमें से जो ये पांच झीलें हैं उनमें से क्या है कि जो मिशिगन झील है ये पूरी तरह से क्या है कि USA में अवस्थित है। और अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो लेक सुपीरियर है ये क्या है कि कैस्पियन सागर के बाद, जो कैस्पियन सी है जिसको झील का दर्जा दिया गया है, तो उसके बाद ये सेकेंड लार्जेस्ट लेक है, तो ये भी महत्वपूर्ण है। और इसी झील के तट पे जो यहाँ पर डुलूथ है, डुलूथ क्या है कि एक कमर्शियल सिटी है, या ये भी कह सकते हैं कि यहाँ का एक प्रमुख शहर है और ये औद्योगिक नगर है। इसी के साथ अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या है कि जो ये लेक सुपीरियर है और जो लेक ह्यूरान है, इन दोनों को एक नहर है, यहाँ पर एक कैनाल है जिसको सू कैनाल बोलते हैं। तो ये जो सू नहर है ये क्या करती है कि यहाँ पर सुपीरियर झील को ह्यूरान झील से जोड़ने का काम करती है, तो ये भी महत्वपूर्ण हो सकता है। और इसी के साथ अगर हम बात करें तो जो ग्रेट लेक्स है उनमें क्या है कि जो दूसरी सबसे बड़ी झील है वो कौन सी है, तो अगर इसके पूरे अपवाह क्षेत्र या इसका जो वाटर कैपेसिटी है उसके हिसाब से देखें तो इन पांचों झीलों में ये दूसरे नंबर की सबसे, या कह सकते हैं कि दूसरी सबसे बड़ी झील है। इसी के साथ अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या है कि जो मिशिगन झील है ये क्या है कि ये पहले हमने बताया कि ये USA में अवस्थित झील है जिसका विस्तार कनाडा में नहीं है। यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण शहर हैं, जैसे अगर बात करें तो मिलवाकी है, शिकागो है, यहीं पर क्या है कि आपको गैरी देखने को मिलेगा। और ये जो मिशिगन झील वाला जो क्षेत्र है ये क्या है कि आयरन ओर के दृष्टिकोण से अगर हम बात करें तो मांस प्रसंस्करण या मीट जो प्रोसेसिंग इंडस्ट्री है उसके दृष्टिकोण से, एग्रीकल्चर के दृष्टिकोण से इसका जो मिशिगन झील प्रदेश है वो USA में काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इसी के साथ अगर हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर क्या है कि लेक इरी देखने को मिलेगा और इसके किनारे क्या है कि डेट्रॉयट, क्लीवलैंड यहाँ के कुछ महत्वपूर्ण औद्योगिक नगर है। और यहाँ पर क्या है कि लेक ओंटारियो देखने को मिलेगा। ये क्या है कि इन सभी झीलों में सबसे छोटी झील है। और यहाँ पर भी क्या है कि आपको एक कैनाल देखने को मिलेगी जिसको वेलैंड नहर बोलते हैं, ये इन दोनों को जोड़ने का भी काम करती है। तो इस तरह से क्या है कि हमने देख लिया कि जो USA के महत्वपूर्ण जिनको हम बोलते हैं ग्रेट लेक्स क्षेत्र वो कौन से हैं और इनकी जो सामान्य विशेषताएं हैं वे कौन सी हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर जो संयुक्त राज्य अमेरिका है, अगर यहाँ पर जो महत्वपूर्ण जो स्टेट हैं, जो जल डमरू मध्य हैं या जल संधि जिनको हम बोलते हैं, यानी कि जो जल का एक सकरा प्रवाह होता है जो दो बड़े जल निकायों को जोड़ने का काम करता है और दो स्थलीय भागों को अलग करने का भी काम करता है। तो यहाँ पर दो तीन फैक्ट्स हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है बेरिंग जल संधि। बेरिंग जल संधि ये क्या करता है कि USA का जो अलास्का राज्य है उसको क्या है कि इधर जो रसिया है या कह सकते हैं जो एशिया है उससे अलग करने का काम करता है। या और माइन्यूट लेवल पे आएंगे तो यहाँ पर जो चुक्की पेनिनसुला है उसको अलास्का राज्य से ये क्या करती है, जल संधि अलग करती है। और ये किन दो जल निकायों को जोड़ने का काम करती है, तो इधर आप आएंगे तो आपको चुक्सी सी देखने को मिलेगा और इधर आएंगे तो आपको बेरिंग सी देखने को मिलेगा। तो इन दो जल निकायों को क्या करती है, ये जोड़ने का कार्य करती है। ऐसे ही यहाँ पर एक और जल संधि है जो अक्सर पूछता है, वो क्या है कि यहाँ पर जो USA का फ्लोरिडा राज्य है और नीचे क्या है कि जो ये क्यूबा है, इन दोनों के बीच में क्या है कि आपको फ्लोरिडा फ्लोरिडा जल संधि देखने को मिलेगी। और ये जो जल संधि क्या है कि इधर जो गल्फ ऑफ मैक्सिको है, जो मैक्सिको की खाड़ी है, और इधर क्या है कि आपको अटलांटिक ओशियन देखने को मिलेगा। इन दोनों को जोड़ने का कार्य करती है। और इसी के साथ क्या है कि एक और यहाँ पर महत्वपूर्ण जल संधि है जिसको हम क्या बोलते हैं, यहाँ पर इसको हम जुआन डी फूका बोलते हैं, Juan de Fuca, Juan de Fuca. ये जल संधि किसको अलग करती है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि USA का एक आइलैंड है जिसको हम बोलते हैं वैंकूवर आइलैंड, ये आपको यहाँ पर दिखेगा। तो इसी के बीच में क्या है कि यहाँ पर आपको जुआन डी फूका जल संधि देखने को मिलेगी। और यहाँ पर क्या है कि अगर हम देखें कि आखिर ये जो जल संधि है ये किन दो स्थलीय जो क्षेत्र हैं उनको अलग करती है, तो इधर क्या है कि ये जो वैंकूवर आइलैंड है और इधर क्या है जो कनाडा और USA वाला जो पार्ट है उनको अलग करती है। और मूल रूप से अगर हम बात करें कि ये किन दो जलीय क्षेत्रों को जोड़ती है, तो इधर क्या है कि पैसिफिक ओशियन वाला जलीय क्षेत्र है और यहाँ पर भी क्या है कि जो कनाडा वाला जो जलीय क्षेत्र है जो मूल रूप से क्या है कि इसी पैसिफिक ओशियन का पार्ट है, तो इन दो जो जलीय क्षेत्र है इनको जोड़ने का ये जल संधि काम करती है। तो ये हमने देख लिया कि यहाँ पर महत्वपूर्ण USA की कौन सी जल संधियाँ अवस्थित हैं। अब हम देख लेते हैं कि जो संयुक्त राज्य अमेरिका है यहाँ की जो अपवाह तंत्र की विशेषताएं हैं या यहाँ पर कौन सी महत्वपूर्ण नदियाँ हैं जिनके बारे में हमें जानना चाहिए। तो देखिए ये क्या है कि ये USA का पूरा मैप है और यहाँ हम देखेंगे तो बहुत सारे नदियों का जाल हमें देखने को मिलता है, लेकिन इसमें क्या है कि जो महत्वपूर्ण नदियां हैं जहां से प्रश्न पूछे जाते हैं या जिनके बारे में जानकारी हमें होनी चाहिए, उन महत्वपूर्ण नदियों की अगर हम बात करें तो इसमें इसका जो एक अन्य प्रांत है जो अलास्का है, जो अलास्का है जिसके बारे में पहले हमने बताया कि यहाँ पर जो यूकान पठारी क्षेत्र है, यहाँ पर क्या है कि एक यूकान नदी हमें देखने को मिलती है। और ये जो नदी है अगर हम बात करें तो इस नदी की जो उत्पत्ति होती है ये कहाँ से होती है, तो ये क्या है कि मैकेंजी जो पर्वत है, जो मैकेंजी पर्वत है वहीं से ये यूकान नदी निकलती है। और फिर क्या है कि ये आगे बढ़ते हुए यूकान पठार से कहाँ पहुँचती है, तो प्रशांत महासागर में पहुँचती है, महासागर में ये गिरती है। या ये भी अगर माइन्यूट लेवल पे जाएं कि यहाँ पर किस क्षेत्र में गिरती है, तो प्रशांत महासागर का जो बेरिंग सी है, जो बेरिंग सागर है, उसमें भी क्या है कि एक छोटा सा स्थान है जिसको नॉर्टन साउंड बोलते हैं। ये इस क्षेत्र में क्या होता है, इसका निकास होता है। तो ये क्या है कि ये हमारे लिए महत्वपूर्ण नदी है। दूसरी अगर बात करें तो जो अलास्का की अवस्थिति है ये क्या है कि ये उच्च अक्षांशीय क्षेत्र है, यहाँ का जो तापमान होता है वो काफ़ी अधिक होता है। यही कारण है कि शीत ऋतु या विंटर के सीजन में इस नदी का जो अधिकांश जल है वो क्या होता है, जम जाता है। और इसी कारण से क्या है कि इस नदी का जो जल है उसकी सीमित क्या है, उपयोगिता है। तो इससे जुड़े हुए ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे। इसी के साथ जो यहाँ पर महत्वपूर्ण नदियाँ हैं अगर उनकी हम बात करें तो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण नदी आपको देखने को मिलेगी, वो कौन सी है, तो वो है मिसिसिपी नदी। मिसिसिपी नदी की विशेषताएं क्या है कि यहाँ पर जो सुपीरियर उच्च भूमि है, जो सुपीरियर उच्च भूमि है वहीं से इसका उद्गम होता है, यानी यहीं से ये उत्पन्न होती है। और फिर आगे बढ़ते हुए क्या है कि यहाँ पर क्या है कि जो गल्फ ऑफ मैक्सिको है, यानी जो मैक्सिको की खाड़ी है, वहाँ पर आकर ये इसका निकास होता है। दूसरी अगर बात करें तो USA की, यानी संयुक्त राज्य अमेरिका की ये सबसे लार्जेस्ट रिवर है, यानी सबसे लंबी नदी है। और अगर इस नदी के कुछ सहायक नदियों की बात करें तो उन सहायक नदियों में क्या है कि मिसौरी नदी है, अरकंसास नदी है, रेड नदी है, ओहियो नदी है। और इसी के साथ अगर हम देखें तो दूसरी यहाँ पर एक नदी महत्वपूर्ण है, वो है कोलंबिया नदी। अगर कोलंबिया नदी की बात करें तो यहाँ पर क्या है कि राकी पर्वतीय क्षेत्र हमें देखने को मिलता है, यहीं से ये निकलती है और इसका जो निकास होता है वो इधर क्या है कि जो पैसिफिक ओशियन है वहाँ पर होता है। दूसरी अगर बात करें कि इसकी एक महत्वपूर्ण सहायक नदी है, जैसे आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर एक स्नेक नदी है। कौन सी नदी है? स्नेक नदी है। तो स्नेक क्या है कि इस कोलंबिया नदी की महत्वपूर्ण सहायक नदी है। और यहीं पर देखें तो इस नदी पर जो ग्रैंड कुली जो डैम है उसका निर्माण किया गया है, जिसके जल का उपयोग बड़े स्तर पे कृषि क्षेत्र में किया जाता है। इसके साथ क्या है कि एक और महत्वपूर्ण नदी है, वो है रियो ग्रैंडो नदी। ये आपको देखने को मिलेगी जो USA है इसके साउदर्न पार्ट में, और मूल रूप से इसकी जो उत्पत्ति होती है वो राकी पर्वत से होती है। राकी पर्वतीय क्षेत्र से निकलने के बाद ये नदी कहाँ गिरती है, तो इसका भी निकास जो गल्फ ऑफ मैक्सिको है वहाँ पर होता है। और इस नदी की जो महत्वपूर्ण विशेषता है, जो रियो ग्रांडे नदी है, ये क्या करती है कि USA और इसी के साथ जो मैक्सिको है, इन दोनों राष्ट्रों के बीच में राजनैतिक सीमा निर्धारित करने का भी कार्य करती है। यहीं पर एक दो और नदियां हैं, जैसे अगर हम बात करें तो कोलोराडो नदी है, ये आपको कोलोराडो नदी देखने को मिलेगी। इसकी जो उत्पत्ति होती है वो भी क्या है कि इस राकी पर्वतीय क्षेत्र से होती है, और यहाँ से ये नदी आगे बढ़ते हुए, यानी इधर आपको कोलोराडो का पठार देखने को मिलेगा, उस क्षेत्र में ये अपवाहित होते हुए क्या है कि यहाँ पर जो कैलिफोर्निया की कैलिफोर्निया की खाड़ी है वहीं पर इसका इस नदी का निकास होता है। और इससे जुड़े हुए महत्वपूर्ण दो बातें हैं। ये जो नदी है इस पर दो डैम बनाए गए हैं, दो बांध बनाए गए हैं। पहला जो बांध है उसको हम बोलते हैं हूवर बांध, और जो दूसरा बांध है उसको हम बोलते हैं बाउल्डर बांध। तो ये दो डैम हैं जो कहाँ पर देखने को मिलेंगे, तो ये कोलोराडो नदी पर देखने को मिलेंगे। और यहीं पर दो अन्य नदियां हैं, जैसे अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या है कि जो USA का ये जो कैलिफोर्निया राज्य है, इसी के राज्य या इसी के क्षेत्र में क्या है कि सेक्रामेंटो और सैन जैक्विन दो यहाँ की महत्वपूर्ण नदियां हैं। इन दोनों नदियों का जो निकास होता है वो कहाँ पर होता है, तो यहाँ पर जो पैसिफिक ओशियन है यानी प्रशांत महासागर है, वहीं पर इनका निकास होता है। तो इस तरह से क्या है कि हमने देख लिया कि जो USA में उससे जुड़े हुए जो विभिन्न पहलू थे उन पर हमने मानचित्र के माध्यम से प्रकाश डाला। अब इसी टॉपिक पे इससे जुड़ा हुआ एक प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, फ्लोरिडा जल संधि सारगैसो सागर को मैक्सिको की खाड़ी से जोड़ती है। दूसरा कथन कह रहा है कि यूकान पठार ब्रुक्स पर्वत, अलास्का पर्वत और मैकेंजी पर्वत के मध्य में अवस्थित है। तीसरा कथन कह रहा है पश्चिमी कार्डिलेरा पर्वतों के ऐसे समूह होते हैं जिनकी उत्पत्ति अलग अलग कालों में विभिन्न प्रक्रमों के द्वारा होती है। और चौथा कथन कह रहा है कि मैकिनले चोटी अपलेशियन पर्वत श्रेणी की और उत्तरी अमेरिका की सर्वोच्च चोटी है, जिसका नया नाम देनाली रखा गया है। और फिर कहा जा रहा है कि उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं। पहला विकल्प है केवल एक, बी ऑप्शन है केवल दो, सी है केवल तीन और डी है सभी चारों। तो इस तरह से क्या है कि हमने आज संक्षिप्त रूप से USA से जुड़े हुए जो भी इसके कह सकते हैं कि राजनीतिक अवस्थितियां हैं, जो भौगोलिक अवस्थितियां हैं, उन पर हमने प्रकाश डाला। तो आज के इस एपिसोड में इतना ही। आज का एपिसोड आपको कैसा लगा, अपनी प्रतिक्रिया आप हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। तो आज के इस एपिसोड में इतना ही। आप हमारे साथ बने रहें, इसके लिए धन्यवाद।